फ्रेंड्स, आटे के पेड़े तो आपने बहुत तरह के खाए होंगे, लेकिन आज मैं आपके लिए जिन स्वादिष्ट पेड़ों की रेसिपी लेकर आई हूँ, इसे हम थोड़ा सा अलग तरीके से बनाने वाले हैं। बिना मावा, बिना चाशनी के इसको बनाएंगे, चीनी का इसमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। खाने में ये वाले जो पेड़े हैं बहुत ही लाजवाब बनते हैं। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। इन पेड़ों को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कप लेना गेहूं का आटा। आप घर में जो भी आटा रोटियां बनाने के लिए यूज़ करते हैं ना, आप वही इसके लिए ले सकते हैं। और आटे को हमने पहले छलनी से छान लेना है। इसके बाद हमने इसमें आधा कप डालना है बेसन। आ, जितना आपने आटा लेना है ना, उसकी आधी क्वांटिटी हमने इसमें बेसन की डालनी है। और नाप के लिए आपने कोई भी एक कप या कटोरी ज़रूर सेट करना है। इसके बाद हम आटे और बेसन को गैस के लो फ्लेम पे है जो सात से आठ मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे। अभी हम इसमें घी वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे, बस गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसको ऐसे ही लगातार चलाते रहेंगे। तो ये देखिए धीरे धीरे जैसे जैसे हम इसको रोस्ट करते जा रहे हैं ना, इसका कलर भी थोड़ा चेंज होता जा रहा है। और अभी मुझे आटे को भूनते हुए सात से आठ मिनट के करीब होने वाले हैं। और ये देखिए पहले से इसका कलर काफ़ी चेंज हो चुका है। तो जब हम इसको सात से आठ मिनट के लिए इस तरह से रोस्ट कर लेंगे ना, इसके बाद हमने इसमें जो घी ऐड करना है। तो अभी हमने आटे को देखिए रोस्ट कर लिया है। अब हम इसमें दो से तीन चम्मच डालेंगे देसी घी। तो अभी मैंने इसमें दो चम्मच घी पहले डाला है और इस घी को हम इसमें आटे में अच्छी तरह से मिला देंगे। इस तरह से जब हम पेड़े बनाते हैं ना, इसमें घी भी थोड़ा कम लगता है और आटा अच्छी तरह से रोस्ट भी हो जाता है। तो अभी ये देखिए मिक्सचर काफ़ी सूखा लग रहा है। तो अभी हम इसमें थोड़ा सा घी है जो और ऐड करेंगे। पहले हमने दो चम्मच घी इसमें डाला था, अभी एक चम्मच घी मैंने इसमें और डाल दिया और इस घी को भी इसमें अच्छी तरह से मिला देंगे। अभी हम इसमें और घी नहीं डालेंगे, बाद में अगर हमें बाइंडिंग के टाइम लगेगा तब हम इसमें और घी ऐड करेंगे। तो ये वाला घी इसमें मिलाने के बाद ना अभी हम इसको है जो पाँच से सात मिनट के लिए और रोस्ट करेंगे। टोटल आटे को शुरू से लेके ना लास्ट तक भूनने में जो चौदह से पंद्रह मिनट के करीब लग जाते हैं। तो अभी जब आप इसको पाँच छः मिनट के लिए और रोस्ट कर लोगे ना, ये देखिए धीरे धीरे जैसे जैसे हम इसको रोस्ट करते जा रहे हैं ना, इसका कलर भी चेंज होता जा रहा है और बहुत ही प्यारी सी इसमें से खुशबू भी आने लगी है। अब हम लास्ट में इसमें ना दो चम्मच डालेंगे बादाम और काजू का पाउडर और एक चम्मच डालेंगे खरबूजे के बीज। बादाम और काजू को मैंने पीस कर रखा हुआ और साथ में ही हमने इसमें जो मेलन सीड्स डाल दिए और इन सबको भी दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेते हैं। तो अभी ये देखिए शुरू से लेके अब तक इसको रोस्ट करने में मुझे पंद्रह से सत्रह मिनट के करीब होने वाले हैं। आटा बहुत ही अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है और इसकी ना आटे की बहुत ही प्यारी सी खुशबू है जो आ रही है। तो अभी हम गैस का फ्लेम है जो बंद कर देंगे। जब आपको लगे ना आटे में एक प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, आटा अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है, इसके बाद हमने जो गैस का फ्लेम बंद कर देना है और इसको हम एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे।
इसके बाद हमने कढ़ाई दोबारा से गैस पे रख दी है। अब हम इसमें एक चम्मच डालेंगे देसी घी और घी को आपने अच्छा गर्म होने देना है। पहले घी को अच्छे गर्म होने देना, जैसे घी गर्म हो जाता है ना, हम इसमें दो चम्मच डालेंगे khaskhas यानी पॉपी सीड्स और इसको भी घी में मिला देंगे। और इसी के साथ हमने इसमें एक कप डालनी है गुड़ की शक्कर, जो गुड़ पाउडर आता है ना, जैगरी पाउडर, वो हम इसमें डालेंगे। और क्योंकि घी काफ़ी गर्म है ना तो आपने शक्कर को इसमें जैसे ही मिलाना है, शक्कर एकदम से इसमें मेल्ट होनी शुरू हो जाएगी। तो साथ ही साथ ही आपने गैस का फ्लेम बंद कर देना है। शक्कर को पकाना बिल्कुल नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो ये देखिए घी में जो शक्कर अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें जो आटा रोस्ट करके रखा था ना, वो भी डाल देंगे। गैस का फ्लेम अब हमने बंद किया हुआ है, अब हमने गैस का फ्लेम ऑन नहीं करना। तो अभी हमने ये देखिए जो गुड़ की शक्कर डाली थी ना, वो khaskhas और आटे को अच्छी तरह से इस तरह से मिला देना है। अगर आपने इस तरह से कभी पेड़े नहीं बनाए ना, तो एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर देखिएगा। नॉर्मली जो हम चीनी या गुड़ की शक्कर पेड़ों में डालते हैं उससे, और इस तरह से जब हम उसको थोड़ा सा घी में पका कर डालते हैं, तो इन दोनों से ये ना टेस्ट बहुत ही अलग आता है और बहुत ही बढ़िया पेड़े हैं जो बनकर तैयार हो जाते हैं। तो अभी हमने ये देखिए गुड़ की शक्कर को इसमें अच्छी तरह से मिला दिया है और शक्कर की वजह से बहुत ही प्यारा सा इसका एक कलर आ चुका है। अब हम इसको एक खुले बर्तन में निकाल लेंगे और आपने ना इस तरह से देखिए इसको बांध कर देखना है। अगर तो आपको लगता है इसमें घी की ज़रूरत नहीं है तो घी और नहीं डालना। अगर आपको मिक्सचर थोड़ा सूखा लगता है ना, तो थोड़ा सा घी हमने गर्म करके इसमें डाल दिया है। अब हम इसको हाथों से अच्छी तरह से मिलाएंगे और इसके पेड़े बनाकर देखेंगे। तो अभी हम पेड़े बनाते हैं और ये देखिए बहुत ही ईजिली ये बाइंड हो रहे हैं। मैं इस तरह से पेड़े बना रही हूँ, आप जैसे भी चाहें जिस भी शेप में चाहें पेड़े बना सकते हैं। तो अभी हमने ये एक peda बना लिया, इसी तरह से हम बाकी सारे पेड़े हैं वो भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये हमने सारे पेड़े बना लिए। अब मैंने ये थोड़ी सी चीनी ली है, उसमें इसको इस तरह से कोट कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐसे कर सकते हैं, इससे लुक इसकी और भी ज़्यादा प्यारी आ जाती है। तो ये लीजिए हमने सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लिए और तोड़कर आपको इनका टेक्सचर भी दिखा देती हूँ। बहुत ही बढ़िया ये वाले पेड़े हैं जो बनकर तैयार हुए हैं। और इन पेड़ों को आप आराम से हैं जो महीना भर के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।